So what's up guys, पढ़ाई जोर शोर में नहीं चल रही है, कोई बात नहीं। I will tell you few things which are very much required for ensuring that we follow this on a regular basis. कई बार क्या होता है ना, अपन लोग बहुत आगे का प्लानिंग कर लेते हैं, यार मेरे को आठ दिन में पूरा का पूरा AFM, FR, DT, costing complete करना है, विदाउट रियलाइजिंग that यार वो आठ दिन तो बहुत दूर है, इधर आने वाले आठ घंटे भी अपनी पढ़ाई होगी कि नहीं अपने को नहीं पता होता है। And that is the biggest mistake that we do. And यहाँ पे आता है हमारा जापानीज वे ऑफ स्टडिंग, जिसको बोलते हैं काइजेन स्टडिंग। क्या होता है पता है क्या इसमें? ये लोग बोलते हैं कि यार मत सोचो, आठ दिन का, अस्सी दिन का, नाइंटी डेज का प्लानर, ये सब छोड़ दो भाई। अगर तुम्हारे आने वाले दो घंटे ही अच्छे नहीं गए, then in that case क्या आने वाले आठ दिन, अस्सी दिन अच्छे जा सकते हैं? And the answer is so true. So focus on your next two hours. क्या दो घंटे के लिए अपने माइंड को, अपने, अ, जो थॉट्स है, नेगेटिव थॉट्स, एंजाइटी, जो भी थॉट्स है, वो सबको अपन दो घंटे के लिए तो कंट्रोल कर सकते हैं। The answer that you are going to get is yes sir. उतना तो अपने ऊपर डिसिप्लिन है अपने को, यार इतना बड़ा कोर्स कर रहे हैं, उतना डिसिप्लिन तो चाहिए। तो बस वो दो घंटे के लिए मोबाइल को साइड पे रख दो, जो एंजाइटी वाले पास्ट वाले थॉट्स है या कुछ फ्यूचर का कुछ समझ में नहीं आ रहा है, छोड़ दो, राइट। श्री कृष्ण क्या बोलते हैं? Live in the present. And that is what Kaizen strategy और Kaizen studying is also all about. Just focus on the next two hours. वो लोग का स्टडिंग पैटर्न क्या है पता है क्या? वो लोग बोलते हैं कि दिन में पांच पैकेट्स आपको भरने हैं। कौन से पांच पैकेट्स? दो घंटे के पांच पैकेट्स आपको भरने हैं। अगर आपने ये दो घंटे के पांच पैकेट्स भर दिए ना, ऑन अ कंसिस्टेंट बेसिस काम हो जाएगा। अब वो लोग बोलते हैं इतना दूर का भी मत सोचो, आप ये पांच पैकेट को भी साइड पे रख दो यार, आने वाले टू आवर्स के ऊपर फोकस करो। एंड जैसे ही वो कंप्लीट होता है, सी आपका जो टारगेट था वो हुआ है कि नहीं, and then again the next two hours. Trust me, जितना कंसिस्टेंटली ये टू आवर्स करते जाओगे ना, ऑटोमेटिकली एक रिदम बैठ जाएगा कि यस यार टू आवर्स कंटिन्यूअसली बैठना है। बट इतना याद रखना, जब वो टू आवर्स के लिए बैठ रहे हो, your mobile has to be switched off और should not be with you. Mummy papa भाई बहन किसी को दे दो जो आपको दो घंटे तक नहीं देगा। कोई भी फोन की घंटी वंटी, खाने पीने का कार्यक्रम, टीवी वीवी साथ में नहीं होना चाहिए। Those two hours are only between you and your studies, that's it. एक बार ये सिस्टम सेट हो गया, एक बार ये प्रोसेस सेट हो गया, then in that case automatically आपका माइंड ही आपको बोलने लगेगा, चैलेंज करने लगेगा कि यार चल आज पांच पैकेट नहीं छह पैकेट दो घंटे की पढ़ाई कर लेते हैं। And that is where things are going to change. So don't think beyond, don't think यार मेरा कब होगा क्या होगा। एग्जाम के दिन पे भी वो जो डेढ़ दिन का स्टडीज का टाइम होता है, you know we waste a lot of time thinking कि यार मेरा इतना पोर्शन बाकी है, कब होगा। भाई इतना जो बाकी है वो सोचने से तो नहीं होने वाला है। क्या होगा दो घंटा आगे पढ़ाई कर ले भाई, जो दो घंटे में तेरा दो दिन का दो चैप्टर्स होने वाला है, focus on that. Revision videos देखना है आपको और उसके साथ में कुछ नोट्स बनाना है, फोकस ऑन that. मतलब डाउनलोड कर लो वो रिवीजन वीडियो और फिर बाद में आ, अलग से उसको आप व्यू कर लो। That also is not a problem, right guys? So please आज से पैकेट सिस्टम को फॉलो करेंगे। आपको मुझे कमेंट्स में बताना है that yes sir I will follow the two hours packet system. कभी कभी ऐसा होगा कि आपके पास टू आवर्स ना हो, जैसे अभी अगर बहुत सारे फेस्टिवल्स आ रहे हैं, जैसे अभी गणेश चतुर्थी आ रहा है या दिवाली आएगा, and so many festivals we all know. हो सकता है कि आपको बीच में कभी आरती के लिए या कुछ और काम के लिए जाना हो, तो आपके पास एक ही घंटा अवेलेबल हो, नो प्रॉब्लम, एक घंटे का वो पैकेट बना लो, उतना पैकेट तो बनाना ही पड़ेगा bare minimum. So again one hour at that packet time everything disconnected, वो एक घंटे का पैकेट हो गया। Do whatever work is then to be done, आरती में जाना है, किसी को मिलने जाना है, whatever it is, come back and then restart your two hour packet system and see the wonders in your productivity increase big time और आ जाएगी वो एफिशिएंसी। बस लिव इन द प्रेजेंट भाई। श्री कृष्ण कहते हैं कि आदमी वो ही सक्सेसफुल होगा जो प्रेजेंट में जीता है, ना पास्ट में जीने वाला ना फ्यूचर में जीने वाला। क्योंकि अगर आप पास्ट में जिएंगे तो आप टेंशन में आ जाएंगे, अगर आप फ्यूचर का सोचेंगे तो आप में एंजाइटी आ जाएगा। उससे अच्छा आपके हाथ में क्या है, प्रेजेंट। के आने वाले आठ दिन आपके हाथ में, अस्सी दिन आपके हाथ में, आठ घंटे आपके हाथ में, दो घंटे आपके हाथ में आने वाले, yes, focus on that and see the things change your way. अच्छा लगा होगा video to do share it with others and also like it and share your comments as to the Kaizen way of study. लिख देना नीचे कमेंट पे, I will follow the Kaizen way of study. Hasta la vista, keep smiling. और जाते जाते और एक बात बता दूं यार, मैं तो बोलता हूं कि खाली पढ़ाई करने के लिए ही क्यों, लाइफ में कोई भी काम करना हो, आज मुझे भी अगर नोट्स बनाना है, कॉन्सेप्ट का कोई वीडियो बनाना है, मैं भी Kaizen way of studying use कर सकता हूँ। सीए बनने के बाद आपको, उसके बाद भी आपके क्लाइंट के लिए भी कुछ मेहनत करना पड़ेगा। स्टार्टअप चालू करोगे, बिजनेस चालू करोगे, let's do the Kaizen way of costing, let's get it in our DNA, in our blood and bring the efficiency for life.